नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के सिक्स में। आज हम बात करेंगे दोस्तों बिहार में लॉकडाउन को लेकर। क्या तीसरी लॉकडाउन फिर से लाई जा रही है बिहार में? क्या इसकी बातें या इसकी आहट फिर से नज़र आ रही है? तो बिल्कुल सही सुन रहे हैं, चूँकि ये खबर आज की खबर दैनिक भास्कर से अपडेट की गई है। आप सभी को बता दें कि देश भर में कोरोना की दूसरी लहर चल रही है और इस दूसरी लहर में हमारे स्टेट बिहार में भी लॉकडाउन का सीजन चल रहा है। लॉकडाउन वन में यहाँ पे दोस्तों कुछ गाइडलाइन दिए गए थे, फिर उसको बदलाव करके लॉकडाउन टू में भी गाइडलाइन चेंज किए गए, जो कि आपको 25 मई तक ये लॉकडाउन यहाँ पे लगा हुआ है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि इस बार जो तीसरा लॉकडाउन है वो शायद जून के पहले हफ्ते तक जा सकता है, लेकिन इसमें कुछ गाइडलाइंस में बदलाव किए जाएंगे। इनमें गाइड इन इन सभी गाइडलाइंस में दोस्तों गांवों के ऊपर फोकस भी किया जाएगा। तो इसके बारे में हम सारी जानकारी आपको अपडेट देंगे। तो ये तो एक अपडेट है दोस्तों पुरानी गाइडलाइन को लेकर, लेकिन जो lockdown 3 की बात की जा रही है इसकी आहट को लेकर, इसके बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको फिर से अपडेट देने जा रहे हैं कि बिहार में फिर से बढ़ेगा लॉकडाउन और वो लॉकडाउन होगा थर्ड, जो कि जून के पहले हफ्ते तक ये लॉकडाउन बढ़ाया जा सकता है। दोस्तों इन सभी अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। हर वो वीडियो का अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं दोस्तों अपने चैनल के माध्यम से, जो कि आपके आने वाली परीक्षाओं से लेकर आपके होने वाले एग्जामिनेशंस के पोस्टपोन्ड और नए एग्जाम डेट को लेकर है। तो इस वीडियोज़ इन सभी वीडियोज़ को देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। जो छात्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं और वो बिहार की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए एक अपडेट देना चाहेंगे। आप हमारे चैनल YT Education पे भी ज्वाइन कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके। आप हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लीजिएगा नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में YT Education के इस एप्लीकेशन को, जहां पे बिहार दरोगा, बिहार फायरमैन की तैयारी हम आपके साथ जुड़कर कर रहे हैं इन सभी परीक्षाओं के लिए। दोस्तों अब चलते हैं खबरों की तरफ। तो दैनिक भास्कर में आज की अपडेट में ये अपडेट दिया गया है दोस्तों कि बिहार में ये lockdown 3 भी हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, जून के पहले हफ्ते तक जारी रहेगी सख्ती और इस बार गाइडलाइन जो है वो बदलाव होगा और इस गाइडलाइन में अब की बार ग्रामीण इलाकों पर भी फोकस किया जाएगा, क्योंकि आप सभी को बता दें कि गांव में भी कोरोना वायरस के बहुत सारे केसेस पाए गए हैं, इसलिए इस बार सरकार की नज़र उन सभी ग्रामीण इलाकों पे होगी जहां पे सबसे ज़्यादा केसेस हैं और वहां पे सख्ती से लॉकडाउन का भी पालन किया जा सकता है। दोस्तों आप सभी को बताना चाहेंगे कि पिछली जो लॉकडाउन लगी है उनसे सरकार को बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ़ायदा हुआ है, लोगों की मृत्यु दर कम हुई है, जैसा कि आंकड़ा आप सभी को पता भी चल रहा होगा न्यूज़ के माध्यम से। आप सभी को यहाँ बताना चाहेंगे दोस्तों कि एक बार फिर से जो बिहार में लॉकडाउन जारी करने जा रही है नीतीश सरकार, आगे इसको बढ़ाने का पूरा फैसला मन बना चुकी है। और आप सभी को बताना चाहेंगे यहाँ से दोस्तों कि लॉकडाउन के इस संक्रमण को दर में कमी पाते हुए ऐसे में सरकार की यह कदम उठा रही है और यह लॉकडाउन जून के पहले हफ्ते तक जारी रह सकता है। सूत्रों के मुताबिक बताएं कि इसके गाइडलाइन में बदलाव भी किए जाएंगे, जो कि बिहार में कोरोना को लेकर दूसरी लहर को देखते हुए लॉकडाउन दोस्तों इस लॉकडाउन 5 मई से लगाया गया था और 15 मई तक लगाया गया था। फिर उसके बाद 16 से 25 मई तक लॉकडाउन दूसरा किया गया और अब जो बात हो रही है दोस्तों, ये 3 जून तक लॉकडाउन हो सकता है कि ये लॉकडाउन बढ़ा दिया जाए। तो लॉकडाउन लगने के बाद यहाँ पे राज्य भर में कोरोना के संक्रमण में काफ़ी गिरावट आई है। ऐसे में सरकार का यह जो राउंड है ये इसको बढ़ाने का फैसला ये मोड बना रही है। ये अपडेट दोस्तों आप सभी को मैं इस न्यूज़ के माध्यम से दे रहा हूँ, जो कि दैनिक भास्कर से निकला हुआ है। और अभी जो फैसला लिया जाना है दोस्तों, इसके बारे में बता दें कि बिहार का क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप जो है वो सरकार के साथ बैठक करेगा और दो दिन के अंदर ये बैठक होने वाली है। आपको बता दें कि सूत्रों की माने तो दो दिन के अंदर ही सीएम जो है नीतीश कुमार इसके ऊपर ट्वीट करके भी कुछ अपडेट देंगे। लेकिन जो बात हुई है क्राइसिस मैनेजमेंट के ग्रुप को लेकर, तो उसमें नए गाइडलाइंस को भी दर्शाया जाएगा, जिसकी बैठक यहाँ पे होनी है। और इस बैठक में मीटिंग जो होगी कोविड को लेकर होगी और इसके ऊपर विस्तार चर्चा भी होगी, ऐसा बताया जा रहा है। और लॉकडाउन को लेकर यहाँ पे फैसला भी किया जाएगा। तीसरे लॉकडाउन में राज्य सरकार की कुछ नई दी गई छूटें हैं जो कि कुछ इस तरह से भी हो सकती हैं, जैसे कि lockdown 3 की जो आहट है उसमें यह बताया जा रहा है दोस्तों कि जो पुरानी लॉकडाउन के हैं उनके गाइडलाइंस में बदलाव होंगे और इस बार फोकस ग्रामीण इलाकों पे होगा, ग्रामीण क्षेत्रों पे होगा। तो जो नई गाइडलाइंस आएगी दोस्तों उसके बारे में भी हम आपको अपडेट करेंगे। लेकिन जो ग्रामीण क्षेत्रों के बारे में फोकस करने की बात की जा रही है, वो बोला जा रहा है कि यहाँ पर एक दो दिन में ही होने वाली जो क्राइसिस मैनेजमेंट की ग्रुप की बैठक है, खासतौर पर ग्रामीण क्षेत्रों के ऊपर फोकस किया जा रहा है और इनमें रिपोर्ट भी मांगी गई जाएगी। तो वहाँ पे बता दें दोस्तों कि ग्रामीण क्षेत्रों को लेकर कुछ अलग से कदम उठाए जा सकते हैं, जहाँ पे सरकार पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान इस पे देने की प्रयास कर रही है और कोरोना का जो प्रसार है ग्रामीण क्षेत्रों में ना फैले, इसकी रोकथाम के लिए सरकार जो है तीसरे चरण में लॉकडाउन ग्रामीण इलाकों को ध्यान में रखकर ये फैसला करने जा रही है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि ये जो अपडेट है आज की खबर दैनिक भास्कर से दी गई है, जिसमें कि तीसरे लॉकडाउन की भी चर्चा की गई है। अब यहाँ पे किन किन प्रतिष्ठानों को इस लॉकडाउन थर्ड में छूट मिलेगी, किन किन को यहाँ पे अभी भी कड़ाई करके उनको बैन किया, बंद रखा जाएगा, इसके बारे में सारा डिटेल आपको बताया जाएगा दोस्तों एक नया गाइडलाइंस के जरिए। तो सोमवार तक इस पर एक फैसला आ जाएगा, इसलिए सोमवार तक इंतज़ार करना है। कल संडे है और कल जो है अपडेट, आज संडे है और कल जो है मंडे है, कल तक ये अपडेट आ जाएगा इनकी बैठक को लेकर। तो ये सारी डिटेल है जो कि हमने आपको यहाँ से बताई है दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के ग्रुप में, ताकि ये सारी अपडेट उन तक भी पहुंचाई जा सके। और रही बात बिहार के एग्जामिनेशंस को लेकर, तो जैसे जैसे कुछ अपडेट आएंगे आयोग के लेकर भी तो हम आप तक पहुंचाएंगे। एक अपडेट है दोस्तों, यहाँ पे बिहार बीपीएससी आयोग को लेकर एक टेंडर जारी किया गया है। उस टेंडर में सफाई कर्मियों की नियुक्ति हो रही है, जो कि इनकी सफाई के लिए बुलाया गया है। तो हर एक आयोग जो है अब धीरे धीरे ओपन भी होगा 25 तारीख के बाद।
आयोग ओपन हो जाएंगे तो आपके एग्जामिनेशंस के डेट भी अपडेट किए जाएंगे और साथ ही साथ आयोग के जितने भी एग्जामिनेशंस हैं डिले हुए हैं, बहुत सारे एग्जामिनेशंस के रिजल्ट अभी बाकी हैं, तो उनके रिजल्ट आने अब शुरू हो जाएंगे। तो 15 जून तक लगभग सबका रिजल्ट जो पेंडिंग में है वो देना शुरू किया जाएगा। और दोस्तों नए एग्जामिनेशंस की जो डेट है वो जून के लास्ट में या फिर जुलाई के समझिए तो फर्स्ट वीक ऑफ में आपके डेट आने शुरू होंगे नए एग्जामिनेशंस के। लेकिन जो पुराने हैं हो चुके एग्ज़ाम, उनके जो आपके रिजल्ट को लेकर वो अपडेट देना शुरू किया जाएगा। तो इंतज़ार कीजिए और तैयारी अपनी जारी रखिए। जितना आप तैयार रहेंगे एग्जामिनेशंस को लेकर, जितना आप तैयार रहेंगे परीक्षाओं को कंप्लीट करके ख़त्म करने के लिए, उतना आपके लिए बेनिफिट होगा इस लॉकडाउन में। तो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद दोस्तों। कोई अगर त्रुटि हुई हो तो यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। लेकिन यहाँ पे ना तो सरकार को ना ही किसी के प्रति अपशब्द लिखिएगा, नहीं तो यहाँ से कमेंट ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएंगे और साथ ही साथ आप पे उल्टा यहाँ पे फोकस करके सरकार कार्रवाई भी कर सकती है। तो इसको चीज़ों को ध्यान में भी रखना है। धन्यवाद, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। और हमारे टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे ये सारे अपडेट आपको, जी हाँ, इन सभी के पीडीएफ जो है वहाँ पे आपको शेयर कर दी जाएंगे, इसके नोटिफिकेशन जब जारी किए जाएंगे तो। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।